हाय हेलो एवरीवन, आज हम चार ब्रेड से पूरे परिवार के लिए नाश्ता पेट भर के बनाने वाले हैं। ज़्यादा ब्रेड नहीं लगते हैं, पूरा परिवार आराम से खा सकता है। चलिए तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमें दो अंडे लेने हैं। यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ के अंडे लिए, आपके पास जो साइज़ का अंडा हो वो आप ले सकते हैं। देन इसके बाद ये अंडे हमें एक एक करके इस बाउल में फोड़ लेने हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। अब हमारे अंडे फोड़ के हो चुके हैं। अब इसे हमें अच्छी तरह से फेंट लेना है। अगर आपके पास बीटर हो तो आप बीटर से भी फेंट सकते हैं, वरना चम्मच की मदद से भी अच्छी तरह से इसे फेंट सकते हैं। आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से मैंने ये फेंट लिया है। ज़्यादा समय नहीं लगता है रेसिपी करने के लिए और पूरा परिवार आराम से खा सकता है। देन इसके बाद एक काटा हुआ प्याज डालना है हमें, बारीक काटा हुआ। देन इसके बाद बारीक काटा हुआ एक टमाटर ऐड कर लेना है। अगर आपको टमाटर ना पसंद हो तो आप स्किप कर सकते हैं। देन इसके बाद एक काटी हुई शिमला मिर्च और काटा हुआ धनिया हमें ऐड कर लेना है। यहाँ पर आप पुदीना भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो, वरना अवॉइड भी कर सकते हैं। देन इसके बाद ये हमारे सब आइटम डाल के हो चुके हैं। इसे अच्छी तरह से हमें मिला लेना है। देन स्वादानुसार नमक डाल देना है और इसे फिर से अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि हमने जो नमक डाला था वो इन सभी सब्जियों को अच्छी तरह से लग जाएगा। इस प्रकार से हमें ये मिला लेना है। ज़्यादा समय नहीं लगता है। अगर आपने अभी तक हमारे वेबसाइट को विज़िट नहीं किया है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहाँ से विज़िट कर सकते हैं ताकि आने वाले नवीन वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। यहाँ पर हमें एक के ऊपर एक ब्रेड ऐसे रख देना है और ये प्रोसीजर हमें फिर से दोहरानी है। फिर से एक ब्रेड के ऊपर हमें दूसरा ब्रेड रख देना है। इस प्रकार से हमारे चार ब्रेड रख के हो चुके हैं। देन इसके बाद हमें इस प्रकार की एक छुरी लेनी है और इस प्रकार से इसे साइड से ब्रेड को काट देना है और निचले हिस्से तक हमें ये काटना है क्योंकि हमने एक के ऊपर एक दो ब्रेड रखे थे, इसकी वजह से हमारी छुरी जो है वो नीचे की तरफ भी जानी चाहिए। इस प्रकार से इसे हमें चारों साइड से इसे घुमाते घुमाते हुए काट लेना है ताकि वो अच्छी तरह से कट जाएगा। आप देखिएगा ज़्यादा मार्जिन नहीं रखना है, थोड़ा ही मार्जिन रखना है और इस प्रकार से हमें काट लेना है। अब हमारा काट का हो चुका है और जो बीच का हिस्सा है वो भी अच्छी तरह से बाहर आ चुका है।
अब हमारा जो निचला ब्रेड है, उसका भी आप देख सकते हैं बीच का हिस्सा अच्छी तरह से बाहर आ चुका है। इस प्रकार से हमारे जो दो ब्रेड बचे हैं, वो भी हम काट के ले लेंगे। अच्छी तरह से काटना है। देन इसके बाद यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और इस पैन में हमें एक चम्मच घी ऐड करना है। अगर आपको बटर पसंद हो तो आप बटर भी ऐड कर सकते हैं। और इस प्रकार से थोड़ा इसे घुमा लेना है ताकि हमारा जो पैन है वो अच्छी तरह से ग्रीस हो जाएगा। ये रेसिपी बनाना आसान है, आप अपने बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, नाश्ते में, सुबह के, शाम के नाश्ते में आप ये रेसिपी बना सकते हैं। इतनी टेस्टी ये रेसिपी है और हेल्दी रेसिपी है क्योंकि हमने इसमें कोई ऑयल ऐड नहीं किया है। हमने जो ब्रेड के हिस्से काट के लिए थे साइड के, वो इस प्रकार से हमें लेने हैं और इस प्रकार से इसे पैन में रख देने हैं। देन इसके बाद हमने जो मिक्सचर बनाया था अंडे का, वो इस प्रकार से इसे बीच में डाल देना है। सिर्फ बीच में ही डालना है, साइड में बिल्कुल भी नहीं डालना है। ध्यान से डालिएगा, सिर्फ बीच में ही हमारा ये बैटर गिरना चाहिए। इस प्रकार से हमें इसे डाल देना है। अब हमारा बैटर डाल के हो चुका है। देन चम्मच की मदद से हमें इसे फैला लेना है ताकि कोई ज़्यादा और पतला नहीं होना चाहिए, मीडियम ऐसा हमें ये फैला लेना है अच्छी तरह से ताकि जो सभी हिस्से उसके कवर हो जाएंगे। देन इसके बाद ये मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ ना हो तो आप कौन सा भी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। वो इस प्रकार से हमें इसे बीच में ही डालना है, साइड में बिल्कुल भी नहीं डालना है, बीच में ही इसे डाल देना है। और जो हमारा अंडे का बैटर बचा था वो फिर चीज़ के ऊपर इस प्रकार से इसे फैला लेना है, वो भी हमें बीच में ही डालना है। और अच्छी तरह से ये अंडे से चीज़ कवर कर लेना है, कौन सा भी चीज़ बाहर नहीं दिखना चाहिए। इस प्रकार से इसे हमें ये कवर कर लेना है। देन हमने जो ब्रेड के बीच का हिस्सा काटा था वो इस प्रकार से इसके बीच में इसे दबा देना है। आप देख पा रहे हैं दोनों ही ब्रेड के बीच के हिस्से में इसे रख देने हैं और अच्छी तरह से दबा देने हैं। आप देख पा रहे हैं हाथ से ही आप दबा सकते हैं, इस प्रकार से अच्छी तरह से दबनी चाहिए ताकि जो ब्रेड है वो हमारा वो अच्छी तरह से इसे चिपक जाएगा। आप देख पा रहे हैं अब हमने ये पलटी कर दिया है और अच्छी तरह से क्रिस्पी हमारा ये ब्रेड तैयार हो चुका है। अब दूसरे साइड से भी हमें इस प्रकार से इसे क्रिस्पी कर लेना है। ये रेसिपी घर पर एक बार ट्राई कीजिएगा, अपने फैमिली को भी खिलाइएगा। देन मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी। इस प्रकार से हमें दोनों साइड से ब्रेड अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। अब हम पलटी कर देंगे। आप देख पा रहे हैं अच्छी तरह से दूसरे साइड से भी क्रिस्पी हो चुका है। अगर आपको दूसरे साइड से भी बटर या घी लगाना हो तो आप लगा सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छा ये नाश्ता तैयार हो चुका है। आप ये टोमेटो सॉस शेजवान चटनी के साथ भी खा सकते हैं और ऐसा चाय के साथ भी आप खा सकते हैं। चलिए तो फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।